हेलो माई डियर फ्रेंट्स फ्रेंट्स आज हम आपके लिए सीटेट में आपको इंग्लिश में क्या पढ़ना है उसका हम पूरा स्लेवस लेके आए हैं फ्रेंट्स किसी भी एक्जाम की प्रप्रेशन करने से पहले हमें उसका स्लेवस पदा होना बहुत जरूरी है तो देख क्या है एक बर सीटेश्ट लेवस इंग्लिश लेंग्विश जिसमें आपके कितने कोर्षिंस आने इसमें आपके थर्टी कोर्ष्टंस आने है अब देखें लेंग्विच कंप्रिहंशन बत्ब जो आपका कंटेंट वाला पोर्शन रहेगा 15 मार्क्स 15 कोश्चन वहां से आने वाले तो इसमें देखिए reading unseen passes unseen passes या हम इसे comprehensive passes भी कह सकते हैं इसमें क्या होता है आपको एक passes दिया रहता है जिसमें जिससे related questions दिये रहते हैं उन passage को पढ़के हमें उन questions को solve करना रहता है तो यहां पर देखिए आपको दिया गया two passes आएंगे एक किसे आएगा फ्रोज या ड्रामा से और दूसरा किस से आएगा पोयम से questions on comprehension और इसका मैं आपको comprehension solve करने का एक बहुत ही अच्छी ट्रिक मैंने आपको प्रोबाइट किये कि आप किस तरीके से unseen passes को solve कर सकते हैं तो उसका link मैं description में डाल दूँगी जहां से आप उसको देख सकते हैं उसके बाद देखिए आपका inference grammar and verbal abilities से question आएंगे तो friends grammar में आपका rearrangement भी आ सकता है जो आपके क्या कहना चाहिए error वाले questions भी आ सकते है error वाले question क्या होते हैं आपको एक sentence प्रोबाइट किया जाता है उस question में कहीं ना कहीं grammatically कोई ना कोई error होती है उस question में तो हमको अपनी knowledge से उस error को find out करना रहता है तो इसके लिए हम एक एक चीज पढ़ेंगे grammar में एक एक rules को हम देखेंगे अपनी next देखिए अब क्या है language development मतलब यहां पर आपका job जिसको आप बोलते हैं सारल भासा में हमका भासा विग्यान से आपके बंद्रे कोशन आने वाले हैं friends इस बार टैट के exam के सभी subject में भासा विग्यान से काफी ज्यादा portion contain किया गया तो first topic है आपका learning second में आप देखिए principle of language teaching next देखिए role of listening and speaking functions of language of two children use it as a tool तो सबसे पहले हमें learning के बारे में पढ़ना है फिर हम इसकी principle मतलब language के teaching के principle सिधान के बारे में पढ़ना है हमें listening और speaking के role क्या होते हैं एक language के लिए और किस तरीके से कोई children उसको use कर सकता है उन tools को हमें इन बारे में पढ़ना है अचलिए अब हम आगे देखते हैं और क्या पढ़ना है हमें अब देखिए friends next हमें पढ़ना है critical perspective on the role of grammar in a learning a language for the communication idea verbally and in a written form friends कोई भी कोई भी subject क्यों ना हो जैसे अगर हम Hindi English की बात करें तो दोनों के लिए ही grammar बहुत ही जादा जरूरी पार्ट रहता है दोनों subjects के लिए तो हम grammar जैसा कि मैंने आपको बता है हम grammar एक एक करके पढ़ेंगे और यहां पर हम उसके rules भी देखेंगे कि grammar क्यों जरूरी है learning language के लिए अब देखिए next में क्या challenge of teaching language in a diverse classroom language difficulties अब next आपको क्या topic पढ़ना है challenges of teaching language in a diverse classroom language difficulties errors and disorders फिर language skills के बारे में आपको पढ़ना है next कि evaluating language comprehension and prosperity speaking listening reading and writing जैसा कि मैंने आपको बताया है comprehension क्या होता है unseen passage होता है एक ऐसा passage होता है जिसको generally जो हमारा बिना बढ़ा हुआ होता है उसे हम questions को solve करने रहते हैं तो इनमें हम उन बारे में पढ़ेंगे नेक्स एक है क्या दिया teaching learning material text tool multimedia material multilingual resources of classroom remedical teachings फ्रेंट्स यह रहा आपका CTAT का whole syllabus आपको क्या गया पढ़ना है प्लीज आप इस syllabus को कहीं नोट डाउन कर लीजिए और एक एक चीज जैसे हम पढ़ते जाए उसको टिक करते जाए फ्रेंट्स जो CTAT का exam होता है तो आप सभी लोग जानते होंगे कि Central Government का exam है इस सेनिक स्कूल, आर्मी स्कूल, इन स्कूलों में आपको job opportunity मिलती है तो फ्रेंट्स इन स्कूलों के लिए आपके English अच्छी होना बहुत जरूरी है तो इस paper में English का एक अच्छा खासा label आपके सामने रखा जाता है तो थेंक्यू फ्रेंट्स हमारा वीडियो देखने के लिए और मैं आपको सभी चीज़ा पढ़ाऊंगी Unseen Passage का मैंने एक वीडियो प्रोबाइट कर दिया है जिसका आप लोगोंने मुझे बहुत अच्छा response है मैं उसका लिंक इस डिस्क्रिप्टिव इसके वीडियो के description म वहां से आप देख लेना और वहां पर मैंने आपको एक मीनिंग्स याद करने का भी बहुत अच्छी ट्रिक दिया मैं वह लिंक भी डाल दूंगी फ्रेंट्स इंग्लिश के लिए words आपकी vocab बहुत अच्छी होनी चाहिए उसके बाद आप जैसा मुझे कमेंट करेंगे अ सो थैंक यू फ्रेंड्स हमारा वीडियो देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स सक सेयर करिए जिससे कि उन्हें भी इस लेबा से फाइदा हो थैंक यू